हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके लिए एक मोस्ट हेल्पफुल video लेकर। सो फैमिली, aaj ke is video me main आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपका बच्चा भी सातवें महीने का होने वाला है या सातवें महीने का बच्चा हो चुका है तो सातवें महीने का बच्चा क्या-क्या करने लगता है, क्या-क्या एक्टिविटी वो करने लगता है, मतलब कि सातवें महीने का कुल कितना विकास हो चुका होता है, आज आपको इस video में पता चल जाएगा। सो आप इस video को पूरा देखें, ध्यान से देखें और चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें इसी तरीके के मोस्ट हेल्पफुल video अपने बच्चे के लिए आगे देखने के लिए। सो फैमिली, चलिए स्टार्ट करते हैं अब आज का video. सो फैमिली, सातवें महीने तक आते आते बच्चे का वजन जन्म के समय जितना था उससे ढाई गुना ज्यादा हो चुका होता है। जैसे कि अगर आपके बच्चे का वजन जन्म के समय तीन किलो था तो सातवें महीने तक आते आते बच्चे का वजन सात से साढ़े सात किलो तक हो सकता है। सातवें महीने के बच्चे को जब आप कुछ खाने के लिए देते हैं तो बच्चा खुद से उस चीज को पकड़ने लगता है। साथ ही सातवें महीने का बच्चा पेट के बल घूमने लगता है और घुटनों के बल चलना भी शुरू कर देता है। और बच्चा जैसे खिलौनों को दूरी पर पाता है तो उसको उठा भी लेता है, खिलौनों के साथ खेलना भी शुरू कर देता है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकती हैं कि आपके बच्चे का दिमागी विकास अब अच्छे तरीके से होने लगा है। साथ ही सातवें महीने का बच्चा ओ आ जैसे शब्द भी बोलने लगता है। साथ ही बच्चा अपने मुंह से अलग-अलग तरीके की आवाजें निकालता है। जैसे कि आप लोग फैमिली में बात कर रहे हैं तो मतलब वो आपके साथ बातों में इन्वॉल्व होने की कोशिश करता है। सातवें महीने का बच्चा आपके चेहरे पर हाथ मारने लगता है, चेहरे को छूने लगता है। तो ये जो सारी एक्टिविटीज हैं, सारी चीजें हैं, ये आपका सातवें महीने का बच्चा करने लग जाता है। तो इसी के साथ साथ और अच्छे विकास के लिए बच्चे को आपको साथ साथ ठोस आहार देना चाहिए, अच्छी अच्छी पौष्टिक चीजें खिलानी चाहिए। उस पर मैंने ऑलरेडी video बना रखे हैं, आप जाके देख सकते हैं कि छह से बारह महीने के बच्चे की क्या-क्या डाइट होनी चाहिए। तो फैमिली, मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में। ये video आपको अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर करें, चैनल को SUBSCRIBE कर लें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। Bye bye, thank you.